Welcome to FURNITURE RAYAT channel में आपका स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपके लिए नेल गन्स लेके आऊँ पंपकिन कंपनी की, जिसका मॉडल नंबर है JF30। दोस्तों ये इसका मॉडल नंबर है और काफ़ी Carpenter भाइयों की पिछली वीडियो में कमेंट आए थे कि हमें कोई एयर compressor वाली नेल गन लेके आओ। तो दोस्तों ये एयर compressor से चलती है। दोस्तों इसका मॉडल नंबर भी मैंने बता दिया है, इसका प्राइस क्या है, कहाँ से आपको परचेज करनी है ये भी मैं सबको बताऊँगा। दोस्तों आज मैं आपको ऐसी ऐसी छोटी छोटी इसके अंदर जानकारी दूंगा कि इसके nail gun compressor के लिए कितनी हमें एयर चाहिए होती है जिससे हमारी वर्क ये सही ढंग से कर सके। और दोस्तों जो सा वीडियो का मैंने लाइक का टारगेट रखा वो मैंने 10,000 का रखा, वो मुझे पता सभी Carpenter भाई वीडियो शुरू होने से पहले लाइक का बटन दबा देंगे। चलो दोस्तों इसकी Unboxing शुरू करते हैं। दोस्तों इस वीडियो के अंदर भी मैं आपके लिए गिब्बे लेके आऊँ जो सा nail gun compressor वाली, ये आपका गिब्बे है। जैसे 10,000 का हमने लाइक का टारगेट रखा और दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा आपने कमेंट करने हैं तो कमेंट के जरिए ही आप लोग इसके अंदर सेलेक्ट हो पाएंगे, यानी कि आप इसके विनर बन पाएंगे। और दोस्तों एक मैं आपसे बार बार रिक्वेस्ट करता हूँ, जिनसी नई ऑडियंस आती है वो ना तो चैनल को सब्सक्राइब करती है ना वीडियो को लाइक करती है, उनसे मैं यही रिक्वेस्ट करता हूँ कि हमारे चैनल को लाइक भी करो, सब्सक्राइब भी करो और वीडियो आगे से आगे शेयर भी किया करो। और दोस्तों कमेंट सेक्शन में जरूर बताया करो ये आपको वीडियो कैसी लगी। दोस्तों बॉक्स के ऊपर इन्होंने पूरी ब्रांडिंग कर रखी है अपनी, यानी कि पंपकिन कंपनी की, और पूरी डिटेल वगैरह इन्होंने यहाँ पर दे रखी है। बाकी मैं आपको अंदर से खोल के दिखाता हूँ। और दोस्तों पंपकिन कंपनी का ये टूल बॉक्स हमारे सामने है। और दोस्तों यहाँ पर भी इन्होंने पंपकिन कंपनी की ब्रांडिंग कर रखी है। काफ़ी सॉलिड बॉक्स है और पकड़ने के लिए भी काफ़ी इन्होंने अच्छा हैंडल दे रखा है। दोस्तों एक हमें इसके साथ मैनुअल बुक मिलती है जिसके अंदर मशीन वगैरह की पूरी गाइडेंस दी होती है। और दोस्तों इसके साथ जो था वारंटी पीरियड है वो हमें 6 मंथ का मिलता है और 2 हमें इसके साथ एल की मिलती है और दोस्तों एक हमें इसके साथ ऑयल की बोतल मिलती है।
दोस्तों जो सी हमें इसके साथ नेल्स मिलती है 30 mm की है और ये 100 पीस होते हैं इसके अंदर। और सेफ्टी के लिए इन्होंने हमें ग्लास दे रखे हैं, ये लगाने बहुत ज़रूरी होते हैं।
और दोस्तों एक हमें nail gun compressor मिलती है ये इसके साथ। मशीन के डिटेल के बारे में हम जानकारी ले लेते हैं, स्क्रीन पर भी आपको इसकी डिटेल नज़र आ रही होगी। दोस्तों अगर मैं इसकी वेट की बात करूं, 1 किलो 200 ग्राम इसका मशीन का वेट है। अगर हम इसके एयर प्रेशर की बात करें तो कितने पर ये सही रिजल्ट अपना देगी, तो दोस्तों 4.7 बार इसका मिनिमम है और मैक्सिमम है 8.3 बार। अगर दोस्तों इसके अंदर नेल्स कितनी तरह की आती है तो हमारी 5 किस्म की इसके अंदर नेल्स आती है, यानी कि 10 mm, 15 mm, 20 mm, 25 mm और 30 mm। और कितने गेज की इसके अंदर नेल्स लगती है तो दोस्तों 18 गेज की इसके अंदर नेल्स लगती है। तो आमतौर पर जो सी हम नेल हथौड़ी के साथ लगाते हैं वो वाली इसके अंदर नेल्स नहीं लगती, इसकी नेल्स अलग ही आती है, वो भी मैं आपको बताऊंगा अगर वीडियो में शुरू से लेकर एंड तक बने रहोगे। दोस्तों आपको कलर कॉम्बिनेशन नज़र आ रहा होगा, दिख रहा होगा। और दोस्तों ब्लैक, ऑरेंज और ग्रे में कर रखा है। जो सी जितनी इसकी बॉडी है सारी स्टेनलेस स्टील में है। और दोस्तों इसके अंदर जो सी इन्होंने कर रखी है पाउडर कोटिंग कर रखी है। और यहाँ इन्होंने एक रबड़ दे रखी है ग्रिप। दोस्तों ग्रिप भी काफ़ी मोटी है, कम से कम 3 mm के करीब है, यानी कि महसूस होती है जब भी हम कभी भी नेल्स वगैरह लगाएं तो हमारे हाथ को झटका ना पड़े और काफ़ी कंफर्टेबल है, हमारे हाथ में एयर का सर्कुलेशन बना रहेगा। और दोस्तों यहाँ पर इन्होंने ट्रिगर दे रखा है और ये हमारी मैगजीन है, इसको ट्रिगर को करके मैगजीन ओपन हो जाएगी। यहाँ पर इन्होंने पूरी डिटेल वगैरह मैंशन कर रखी है, यानी कि इसमें 10 mm से लेके अपनी 30 mm तक की इसके अंदर नेल्स आती है। जब मैगजीन ट्रिगर को दबाएंगे हमारी मैगजीन ओपन हो जाएगी इस तरीके से। और मैगजीन के अंदर जो सी कीलें हैं ये इन्होंने 30 mm की दे रखी है। तो हेड इनका ऊपर करेंगे तो इसके अंदर 100 नेल्स हमारी आ जाती है इसके अंदर, यानी कि काम इतना तेज करती है, इतनी जल्दी तो मशीन गन में से नहीं गोली निकलती जितनी जल्दी इसके अंदर से निकलती है। ये मैंने इसके अंदर से लगा दी, ये लगा दी है। तो हमें जब इसको फिट करना है तो झटका मारना बिल्कुल, ये देखिए ये लॉक हो गया हमारी। तो यहाँ से हम ओपन करेंगे तो एयर पाइप हमारा इधर लगेगा। और कई बार क्या होता है कील हमारी यहाँ पर फंस जाती है मुंह के आगे, तो जो उनसे ऑयल मिलना है वो भी मैं बताऊंगा किस तरीके से डालना, तो हम इसको किस तरीके से निकाल के यानी कि कील को बाहर निकाल सकते हैं। तो यहाँ जब हमारी नेल फंस जाती है तो हमने क्या करना है, मैगजीन के अंदर जितनी भी कीलें हैं तो हमने सारी निकाल लेनी है। ये हमने इस तरीके से सारी निकाल लेनी है। और एयर का पाइप भी हमने यहाँ से निकाल देना, कहीं गलती से कहीं दब जाए फिर गड़बड़ हो जाएगी। यहाँ से एयर पाइप हमको निकाल के फिर हमने ये 2 स्क्रू खोलने ऊपर से, यहाँ से आप अपनी नेल्स निकाल सकते हो। उसके बाद क्या करना है, हल्का हल्का सा तेल दे देना, हल्का हल्का सा, ज़्यादा भी नहीं देना हमें, हल्का हल्का सा देना है। फिर इसी प्रकार हमें ये लगा देना है और ये यहाँ से बिल्कुल बराबर करके लगाना, आगे पीछे नहीं होना चाहिए। दोस्तों ये जो सा इसके साथ पाइप है ये पंपकिन कंपनी का है, ये गन के साथ नहीं आता, ये अलग ही आपको परचेज करना पड़ेगा। ये 8 mm का पाइप है। और दोस्तों इसके साथ ये कनेक्टर ऐसे लगे हैं, आमतौर पर क्या चूड़ी वाले होते हैं उनमें क्या होता है एयर हमारी लीक होती रहती है। तो इसके अंदर आपने क्या करना है, इसको नोजल पीछे की तरफ कर लेना है और ऐसे पुश करोगे तो इस तरीके से लग गया, यानी कि यहाँ से एयर नहीं आपकी लीक होगी। यानी कि एक बार अगर आपने compressor चलेगा, अगर जितनी उसके अंदर एयर है उतनी ही रहेगी, जितनी इस्तेमाल करोगे उतनी ही आएगी, यानी कि एक्स्ट्रा यहाँ से बाहर नहीं निकलेगी। दोस्तों इसके अंदर के आगे ना सेफ्टी वाला वो नहीं है, यानी कि पहले नोजल दबेगा फिर जा, आप इसको ऐसे भी इसको फायर कर सकते हो, यानी कि किसी भी बच्चे की पहुँच से आपको दूर रखनी है, यानी कि अगर मैं ऐसे भी चलाऊंगा तो चल जाएगी, ये देखना, यानी कि फायर होगी। अब क्या हमने क्या करना है, गोगल्स लगा लेने हैं और देखना ये इतनी जल्दी की लगाएगी। उसके अंदर क्या होता है हमें उठा के फिर दबाना पड़ता है, इसको उठाना नहीं पड़ेगा, लगातार आपकी कीलें लग जाएंगी। ये देखना, ये मैंने की, और 1 mm के करीब कील अंदर चली जाती है। इसके अंदर ये नहीं कि आपको सुम्बी मारनी पड़ेगी। थोड़ा सा मैं आपको नज़दीक से दिखाता हूँ और पीछे से इस तरीके से हुई है। अगर हाथ से आपको कीलें लगानी हो तो आप इतनी हाथ से कील नहीं लगा सकते। जैसे हमारी सीलिंग वगैरह ऊपर लगती है तो प्लाइयों वगैरह में काफ़ी हमें कीलें वगैरह लगानी पड़ती है, तो ये बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त है। जैसे कई भाई मेरे एग्जीबिशन में काम वगैरह करते हैं, MDF वगैरह का काम करते हैं, कई ऐसी फर्नीचर की चीज़ें होती हैं यहाँ हथौड़ी नहीं काम कर सकती, तो वहाँ ये काम बड़ी आसानी से करती है। एक बार मैं आपको और पास से करके दिखा दोस्तों, ये देखो कीलें कितनी अंदर डीप में चली गई, यानी कि 1 mm के करीब अंदर चली गई। हमें सुम्बी वगैरह लगाने की जरूरत नहीं है। दोस्तों हमें जब नेल गन चलानी इस तरीके से चलानी, यानी कि ये पोर्शन पीछे नहीं होना चाहिए और स्टिकर हल्का सा दबाओगे धार धार करके निकलेगी। ये देखना दोस्तों, ये मैंने हार्डवुड लक्कड़ ली है, यानी कि किकर की है, किकर है जिसको हम बबूल बोलते हैं। इससे यानी कि हार्ड लक्कड़ नहीं होगी हमारे पास। मैं आपको करके दिखाता हूँ, नहीं तो कई भाई कमेंट कर देते हैं कि आप तो पाइन वुड पर ही करके दिखा रहे थे, हार्डवुड पर आपने करके नहीं दिखाया। ये देखो, ये देखो कितनी अंदर जा रही है। अब मैं इसके ऊपर प्लाई रख के दिखा रहा हूँ, प्लाई, ये देखिए, यानी कि ये देखो दोस्तों, कई बार हमारी फर्नीचर लाइन में ऐसा ऐसा काम आ जाता है, यानी कि 6 mm की प्लाई के भी हमें बॉक्स वगैरह बनाने पड़ जाते हैं। ये अगर हम हाथ से कील मारते तो बाहर निकल जाती है, तो इससे देखते हैं कितना इसका बैलेंस है, कितनी सही कील जाती है। तो हमने क्या करना है, इस तरीके से रख लेनी है और ये हमने किया, ना इधर से निकली ना इधर से निकली। कील मैंने मारी है, कहीं ये मत सोचना कील ही नहीं मैंने मारी है। अब मैं फिर मारता हूँ ये कील, ये देखो ये हल्की सी इधर से निकली है बाहर, ये अंदर चली गई है, मेरे रखने में कमी थी उसमें। ये देखिए दोस्तों, यानी कि कोई भी अगर मॉडल वगैरह का काम करता है, यानी कि फर्नीचर लाइन में अगर काम करता है, जैसे कहीं मोल्डिंग वगैरह चौकटों वगैरह में भरनी है, तो दोस्तों नंबर 1 है ये टूल। दोस्तों जैसे मेरा फर्नीचर लाइन का काम है, जैसे कई बार हम ग्लास की मोल्डिंग वगैरह भरते हैं तो उसके अंदर क्या होता है, हम हथौड़ी वगैरह से नहीं करते, वाइब्रेशन से क्या होता है ग्लास वगैरह टूट जाता है। तो दोस्तों इसका बहुत ज़्यादा काम आ जाएगा, बहुत ज़्यादा यानी कि ये काम आती है। अब जैसे ये मैं ग्लास बीडिंग भर रहा हूँ तो मैं इसको बड़ी आसानी, यानी कि इसका मुझे बेनिफिट ये है, यानी कि इसकी मुझे कीले वगैरह डाउन नहीं करनी पड़ेंगी और बाहर से भी बड़े। और दोस्तों मैं इसको यानी कि DIY tool नहीं बोलूँगा, मैं इसको प्रोफेशनल टूल बोलूँगा, क्योंकि ये प्रोफेशनल की तरह काम हो सकता है। 8 से 10 घंटे आप जैसे मर्जी इससे वर्क कर सकते हो। बाकी और भी इसकी कई चीज़ें मैं आपको बना बना के दिखाता हूँ इसके साथ। अभी के अंदर नेल गन के अंदर क्या होगा, एक हाथ आपका फ्री हो जाएगा, आप ऐसे अपने प्रोजेक्ट को पकड़ सकते हो और यहाँ पर इसका फायर कर सकते हो। ये देखो, और दूसरी तरफ से भी आप ऐसे कर सकते हो। यानी कि एक तो इससे प्रोजेक्ट हमारा बहुत जल्दी हो जाता है और फिनिशिंग बड़ी जल्दी बहुत ज़्यादा आती है इसके अंदर। देखिए दोस्तों, एक चीज़ आप बार बार भूल जाते हो, मैं हमेशा आपको याद दिलाता रहता हूँ कि वीडियो को लाइक कर दो, काफ़ी टाइम हो गया वीडियो को चलते और दोस्तों कमेंट भी कर देना। अब दोस्तों मैं आपको थोड़ी सी कंप्रेशर के बारे में जानकारी दे देता हूँ कि हमें कंप्रेशर कौन सा लगाना चाहिए। दोस्तों अगर मैं कंप्रेशर की बात करूँ तो हम इसको कैप्सूल टाइप कंप्रेशर बोलते हैं। ये यानी कि 35 से 40 साल पुराना, ये मेरे फादर के टाइम का है जिसको मैं इस्तेमाल करता हूँ, पर इसको हम कम ही चलाते हैं। आजकल बड़े छोटे छोटे कंप्रेशर आ रहे हैं, यानी कि उसके अंदर यानी कि ऑयल भी नहीं डलता और उसका साउंड भी नहीं होता, क्योंकि इसका तो साउंड बहुत ज़्यादा, अगर आप किसी भी जगह आप चलाओ एग्जीबिशन में तो वहाँ साउंड वगैरह का चलने नहीं देता, तो वो वाला आपने लेना है। तो वो कोई भी अच्छी सी कंपनी का आप ले सकते हो। और इसके अंदर क्या होता है, ये कनेक्टर आते हैं, यानी कि थोड़ा सा मैं नज़दीक से आपको दिखाता हूँ। दोस्तों ये हमारा एयर वाल होता है, ये आप में अगर ये वाला नहीं लगा हुआ तो ये वाला आपको लगवा लेना है। तो इसके ऊपर क्या होता है, एयर कनेक्टर लग जाता है, यानी कि अगर पाइप हमारा 10 mm का है या 8 mm का या 12 mm का, तो उसी हिसाब से लगवा सकते हो। इसके अंदर क्या होता है, हमारी कोई भी एयर वगैरह यानी कि इसके अंदर से निकलती नहीं है इधर उधर से। जैसे ये मैंने इसके अंदर डाल दिया है तो अब क्या होगा, टाइट हो गया, ये पूरा अच्छी तरीके निकलेगा। अगर मुझे निकालना पाइप को तो इसको नीचे की तरफ पुश करना पड़ेगा, ये तभी जाके निकलेगा ऐसे। ये देखो ये निकल गया। अगर आपके ज़्यादा यानी कि एक कंप्रेसर के साथ आपको ज़्यादा चलाने हैं तो आप ये ऐसे वाला कनेक्टर ले सकते हो। ये दोस्तों मार्केट में 50 रुपये का मिल जाएगा, और 50 अगर आपको वाल लेना, वाल मेरे का 250 रुपये का मिल जाएगा। तो आपने क्या करना, मेन वाली लाइन आपने इसके अंदर लगा देनी है। तो इससे साथ आप नेल गन भी चला सकते हो, आप इससे कंप्रेसर भी चला सकते हो, यानी कि 2 नेल गन्स भी आप इसके साथ चला सकते हो। मार्केट में अवेलेबल मिल जाते हैं, जिससे आपका पाइप है उस हिसाब से आप चला। मेरे पास काफ़ी ऐसे मैंने ले रखे हैं अलग अलग साइज के। दोस्तों अगर मैं इसके प्राइस की बात करूँ तो अगर किसी भाई को परचेज वगैरह करनी हो, यानी कि हर एक Carpenter भाई इसको परचेज कर सकते हो, इसका प्राइस इतना कम है।
दोस्तों सामने स्क्रीन पर भी आपको इसका प्राइस नज़र आ रहा होगा और कस्टमर केयर भी नंबर नज़र आ रहा होगा, वहाँ से आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो। जो से इसका प्राइस है 2300 रुपये इसका प्राइस है। दोस्तों नेल गन के बारे में मैंने सब कुछ आपको बता दिया, क्या इसकी डिटेल है, क्या क्या इसके फंक्शन है, क्या हमें इसकी सेफ्टी पॉइंट रखने, कहाँ से आपको परचेज करनी, क्या इसका प्राइस है। और दोस्तों काफ़ी आपकी ऑडियंस का हमें प्यार मिलता है। अगर कोई हमारे वीडियो बनाने में कोई कमी वगैरह रह जाती है तो दोस्तों आप कमेंट सेक्शन में हमें बता सकते हो, तो हम उसको सुधारेंगे, क्योंकि हम आप ही से सीखते हैं, आप हमारे गुरु हो। तो दोस्तों ये आपको वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी तो चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना, साथ में बेल आइकन का बटन दबाने के बाद ऑल का बटन दबा देना, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगी। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, धन्यवाद।
I want it's wrong.